मरते दम तक नहीं होगा कमर दर्द, घुटनों में दर्द, कभी नहीं होगी पत्री, मोटापा होगा सदा के लिए दूर, नवश्कार जानते होने मैं बता दूँ, यह है दोस्तों, तेज पत्ता, जिसे इंगलिश में बिलीव कहा जाता है, और इस पत्ते की दोस्तों, आज मैं आपको ऐसे ऐसे फायदी गिराऊंगा, जिसे जानने के बाद आप भी इसका इस्तिमाल आज से ही शुरू करतेंगे, आपको दोस्त पत्ता दोस्तों आपको कुछ इस तरह से, जब आप मारकीट से लेने जाएंगे, आपको इस तरह से मिलेगा, आपको कई तरह से टूटे हुए मी मिलेंगे, कुछ में छेध होंगे, लेकिन आपको क्या करना है कि साफ सुत्रетров तेज पत्ता जो है, उसको चाट लेना है और इसको हम इस्तिमाल करने के लिए कि एक बार के लिए आप यहाँ पर 3-4 तेज़ पत्ता लीजे medium size के और उन्हें तोड़ कर हम यहाँ पर एक पैन में मिलाएंगे आप पैन में दोस्तों पहले एक गिलास पानी मिला लीजे और उसमें इन पत्तों को हम कम से कम 30 मिनट तक पानी में भेगोकर रखेंगे शरीर में कहीं भी दर्द हो सूजन हो आपके चोड़ों में दर्द हो रहा हो बदन दर्द हो तो तेज पत्ते में दोस्तों पाए जाने वाले अंटी इंफ्लमेंटरी गुन्स एक पेन कलर की तरह काम करते हैं और दर्द निवारक का काम करते हैं इसी के साथ साथ जो लोग चोड़ों घुटनों की सूजन से परिशान है तेज पत्ते में लोंग मिलाकर पीस कर उसका लेप लगाने से दोस्तों हमारी सूजन भी कम होती है साथी साथी हैं हमारी भूग को काबू में रखता है जो लोग भी दोस्तों मोटा पे से परिशान है वजन घटाना चाहते हैं पेट के आसपात बहुत सारी चरबी आ चुकी है थाइस बहुत भारी हो चुकी है उन्हें अपना वजन कम करना है तेज पते का पानी दोस्तों के वजन खटाने में बहुत मदद करेगा क्योंकि आपका वेटलोस करने के साथ साथ पेट साफ रखेगा और आपकी भूग को भी काबू में रखेगा रात-रात भर नीन नाना दोस्तों पीना किसी दवाई के नीन नानी की समस्या को ठीक करने के लिए तेज़ पत्ता बहुत फायदिमत है इसके पानी को पीने से रात भर अच्छी नीद आती है जिससे अगली सुबा दिन अच्छा जाता है एक शोद की अनुसार पाया गया है कि दोस्तों डाइबिटीस के मरीजों के लिए भी तेज़ पत्ता बहुत फायदिमत है इसके पत्ते 30 दिन लगातार खाने से डाइबिटीस के पेशन्ट में बढ़ती होई डाइबिटीस में 21-26 परतिशत की कमी देखी गई है इसी के सासा जिन लोगों को कैलेस्ट्रोल बढ़ता है उनमें भी दोस्तों 20-24 परतिशत तक की कमी आई है तेज़ पत्ता खाने से इसी के सासा जिनका सरदर रहता है बुखार बहुत होता है खांसी बहुत आती है बहुत जल्दी उनको जुखाम हो जाता है तो तेज़ पत्ते का पानी दोस्तों उनलोगों को ऐसे ठीक करेगा जैसे उनने किसी दवाई का सिवन किया हो पेशाब में होने वाली जलन पेशाब करते समय जलन होना किटनी सबंदी समस्यों के लिए भी दोस्तों ये तेज़ पत्ता बहुत फायदिमन है आपको क्या करना है कि आधी गंटे तक इसे पानी में भीगो कर रखना है उसके बाद दोस्तो हम यहाँ पर इस तेज पत्ते के पानी को तयार करेंगे आप इसे धिमी आज पर गरम करें और जैसे ऐसे यह पानी गरम हो यह एक चमच सौफ डाल देनी है सौफ दोस्तो हर घर में होती है सौफ दोस्तो हमारे हाजमे के लिए और डाइजेशन को अच्छा बनाने के लिए बहुत फायदमत है क्योंकि दोस्तो जादतर बिमारियों की जड़ जो है पेट सही शुरू होती है और जब हमारा पेट अच्छे से काम करता है तो अधिकतर बिमारियें तो वही खतम हो जाती है और सौफ दोस्तों हमारे हाजमे को सही करने, डाइजेशन सही बनाने साथी साथ गैस की समस्या ठीक करने के लिए भी बहुत अच्छी है आप दोस्ति यहाँ बर इस पानी को धीवी आज पर गरम करें और तब तक गरम करते रहें, जब तक इस पानी में कुछ इस तरह से उबाल लाने लगे और यह पानी जो है लगबग आदा न रहजाए जब ये पानी आदा हो जाएगा तब हम गैस ओफ कर देंगे और इस पानी को हलका से ठंडा कर लेंगे जिससे हम चान कर ये पीने लाइक हो जाए और इससे हम यहाँ पर इस तरह के एक कप में निकाल लेंगे और ये जो remedy है दोस्ता हमानी तैयार है इस remedy के दोस्तो हम हर बल टी भी कह सकते हैं क्योंकि आपको इसे एक चाई की तरह पीना है और आपको इसे कुछ दिन तक लगातार पीना है और फ्रदी कि आपके जोडो घुटनों में होने वाला दर्द कायब होगा सूजिन की समस्या ठीक होगी जिन लोगों को diabetes है, cholesterol बहुत बढ़ जाता है वो भी अगर लेंगी तो इससे आपको बहुत फायदा मिलेगा यह जिनको पत्तरी की समस्या है, kidney stone की समस्या है तो दवाई के साथ साथ इसे लिने से आपकी पत्तरी पेशाप के जरीए तूट कर भारा जाएगी पेट की एक्सरा चरबी से लेने से कम होगी, मोटापा खतम होगा साथी साथी से वो भी पी सकते हैं जिनने भूलने की समस्या है क्योंकि यह दोस्तों ड्रिंक आपका दिमाग भी बहुत तेज करेगी दिन में आपको इसे एक बार चाई की तरह पीना है और दो हफ्ते में आपको इसके ऐसे रिजर्ट मिलेंगे कि आप भी खोशी से चुम उठेंगे आज की जानकर ही बस यहीं तक थी पसंद आए दोसे लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें साथी साथ चैनल को सब्सक्राइब करने ताकि इस तरह के वीडियोज आपको मिलती रहें वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद